राधे राधे जैश्याराम हर हर महादेओ कैसे आप सभी लोग जी अच्छे से होंगे बहुत ही अच्छा आज सब्जेक्ट है आज के दौर में देख रहे हमारी जो बहने हैं हमारी जो बेटियां हैं उनके बिवाह में बहुत अर्चना रही हैं कहीं लड़का अच्छा मिल चाहिता द इसे लेकिन हें घर वाले अ्टन्गा ड़ो जाल देतें का कि साधी ओते होते सारी बात बंते बंते टूर जाती है लोग देखने आते पसंद तो करते हैं लेकिन दुबारा कोई जवाब नहीं देते हैं इस तरीख से अगर आपो इस बिवाह आपकी साधी लगात दार तलती चली जारी रुकती चली जारी उसमें दिक्टे आ रही है तो आज हम बताएंगे आपको एक ऐसा उपाय सावन का एक ऐसा अच्चूक भगवान सिव का परशाद कि अगर उसे आप कर लेंगी तो हमारी बच्चियों हमारी बहनों हमारी बेटियों निश्शित मानिए कि ये साच्छात सिवजी का वर्दान है ये कभी विफल नहीं होता है ऐसा हो ही नहीं सकता कि इस परियोग को आप करें और आपको निरासा हाथ लगे इस परियोग को करने के बार आपका विवाह अच्छे परवार में सुन्दर पती जो आ आपकी इज्जत करें और दोनों लोग एक प्यारा सा लाइफ जो होता है नहीं एक अच्छी से जिंदगी आप गुजारें आज मैं ऐसा उपाई लेके आया हूं नमस्कार मैं हूर उद्र स्रानम हराज अत्तर प्रदेश आयंध्या से विगत तीन वर्सों से आप लोगों के निशुल के सेवा कर रहा हूं मेरा उद्देश तंतर मंत्र यंद्ध के नाम पे जो लोग लूट रहें आपको इससे बचाना साथ ही हमारे धर्म का हमारे जो वेद हैं हमारे मंत्र हैं इनका जो पहास उड़ाय जा रहा है इसके बारे में आप लोगों को बताना साथ ही हमारी जो लुप्त विद्याएं ह उन विद्याओं को आप तक पहुचाना कि ये विद्याएं हमारे बुजर्गों के साथ ही न दपन हो जाएं उनके साथ ही न चली जाएं इसलिए हम वही तोटके वही परियोग वही साधना आपको बताते शिकलाते हैं जो परमारिक अचूक होती हैं और गारेंटेट होती हैं तो उसी करम में आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ विवाह आपका कैसा हो ये बच्चियों के लिए है पुर्शों के लिए भी आएगा उससे पहले मैं विदन करूंगा बहुत सारे ऐसे भाई बहन हैं हमारे जिनकी साधी होने के बाद बैवाहिक जीवन बहुत ही नरकिया है या तो पतनी एकदम से परेशान कर रखा है या पढ़िये विडियो के देखिये और परियोग करिये ला पूठाईये तो चले मैं बताता हूं रुद्राच सभी लोग जानते हैं रुद्राच सभी लोग जानते हैं सिप करना के है सावन के किसी सुम्मार को आप एक रुद्राच लेना है छे मुखी, उसको आप सुध्य गौधूद से धुलना है, गाय के दूद से धुलना है, गंगा जल से धुलना है, धूप दीप देकर भगवान शंकर का कोई भी ओम नमस सिवाय का 108 बार जाब कर लेना है, फिर उस रु इसको उमना माहश्य वाय सिर्फ इतना करके धारन कर लेना इसकें अंदर एक मुखी से लेकर करद आजनें धारन और पुरा माला कि तो आपको वह धारन कर लेना ध्यान के धारन करने के पस्चाल हमारी बहने रितुमास हो जाता है उसमें कोई औरक यह लेकिन इसको पहन के कि आप कि जो यह अगर थो आगर नगर्शच ट्रियान है तो fototti वन डेज किसी प्रकार का मास मद्या यह बैंन है मैं फिलकी मौडल बहने हैंब हो अलकर मार तो क stability किसी प्रकार नसा किसी प्रकार का मांसा नहीं पुनर रूप और भजित है इसको मत करें बोले नाथ की बिए आप इस प्रीयोग करने के बार आप किसी कण्या को एक वस्त्र जैसा भी रुमालही चाहे दिए यह गरीब कण्या को षरण दीजेगा और फिर देखेगा भूले बाबा के डमरू का कमाल ऐसा धुन बजाएंगे ऐसा धुन बजाएंगे कि उस धुन को सुनकर अच्छे-च्छे सुन्दर सुन्दर लड़के और धन्वान बच्चे चरित्रवान बच्चे वह आपकी तरफ आकशित हो के आपके विवा के लिए याच्चिना करेंगे यनि सुन्दर पती आपको मिलेगा यह बहुत अच्छा प्रियोग जबाद का विवा हो जाए तो करना क्या है पांच अच्छी जगे फलदार ब्रिच लगा दें और एक पीपल का ब्रिच लगा दें ठीक है अपने माबाप सास ससुर की हमेशा करना तभी आप सुखी रहोगे ठीक है और इस परियोग को करिए लाब उठाए किसी प्रकार को आपको किसी प्रकार की परेशानियों कोई जानकारी चाहिए तो मेरा नंबर लिख लिए इसको लिख लिए सब्सक्राइब को चार बिस तक का कॉल पर हम रहते हैं हमारे से लोग रहते हैं रभी वार को शुट्टी रहती है साथ एक चीज़ बता दें अभी हमारा गुरू को एड जो साधना देने जा रहे हैं ये अतशिक्र जो करना चाहें आ जाए अन्य था ये तीस तारिक को पूर्णता बंद कर दिया जाएगा पांच तारिक से हमारा जो जितने लोग तीस तारिक तक आएंगे उनी को लिया ज नहीं है बलकि आपके साथ जुड़े रहने का उसके साथ आपको योग बना देने का कि सनातन धर्म के साथ लोगों की मदद करें लोगों की हेल्फ करें और हमारी विद्याओं के स्वामी बनें इस एक साथ गोलिये जैश्री राम राधे राधे ओम नमस्षिवाए आप सभ